Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं कुछ महत्वपूर्ण चोटें जो आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, चाहे KVSNVS O L T हो, TGTPGT हो, तो इसके अंतर्गत मैं आज stitch, muscle twisting, muscle spasm and oedema के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, बेहद शॉर्ट में रहेगा, जिस प्रकार से आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, बहुत लंबा चौड़ा मैं नहीं बताऊंगी, बस आपको बेसिक जानकारी उसकी हो जाए, जिससे आपके क्वेश्चन में जब पूछे तो आपको उसका ध्यान हो जाए। दोस्तों, इसके पहले मैं चोटों से रिलेटेड आठ वीडियो बना चुकी हूँ, ये नौवां पार्ट है। उन सब आठों वीडियो को आप चैनल के खेल चिकित्सा वाले प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक्स पर। सबसे पहले हम बात करेंगे stitch की। दोस्तों, stitch यह बार बार पूछा जाता है तो उसमें बहुत लोगों को ध्यान में नहीं रहता है, इसलिए मैं चित्र के माध्यम से बता रही हूँ, जिससे जब भी क्वेश्चन आए तो आपका स्पष्ट छाप उस चित्र पर पड़ जाए और उन बातों पर भी पड़ जाए जो इसके बारे में बताया गया है। दोस्तों, stitch जो है यह भी एक मसल्स क्रैम्प का एक प्रकार होता है, बट यह डायफ्राम या पेट की निचली मांसपेशी में अक्सर होता है, इसलिए एक विशेष महत्व रखता है ये और इसको बार बार पूछा जाता है। तो stitch क्या है? यह मसल्स क्रैम्प की तरह है, जो मसल्स ऐठन होता है उसकी तरह ही होता है, बट यह कहाँ पे होता है? डायफ्राम या पेट की निचली मांसपेशी में। इसमें क्या होता है, दौड़ते समय अचानक से तीखा दर्द जो पेट के निचले भाग में होता है उसे ही stitch कहते हैं। Stitch किसे कहते हैं? दौड़ते समय अचानक से तीखा दर्द पेट के निचले भाग में, यानी डायफ्राम पेशी के आसपास या डायफ्राम पेशी के नीचे, उसे ही हम stitch कहते हैं। तो इसको आप ध्यान पूर्वक याद रखिएगा कि पेट के निचले भाग में कभी-कभी दे देगा या डायफ्राम पेशी के में के नीचे अचानक से तीखा दर्द को क्या कहते हैं, तो stitch कहते हैं। जब भी आप कभी-कभी देखते होंगे कि जब आप दौड़ प्रारंभ करते हैं तो दौड़ते दौड़ते एकाएक आपको ऐसा महसूस होता है जैसे कि एकदम तीखा सा दर्द होता है, जैसे लगता है अब हम नहीं दौड़ पाएंगे, जो डायफ्राम पेशी के नीचे या पेट के निचले भाग में होता है, इसी को हम कहते हैं stitch, जैसा कि चित्र में आपको स्पष्ट दिख रहा है।
अब हम बात करते हैं muscle twitching क्या होता है। जैसा कि muscle twitching शब्द से ही स्पष्ट हो रहा है, जैसा कि चित्र में दिखाई दे रहा है, पेशी इसमें अकड़ जाती है। पेशी अकड़ जाती है, ये किस कारण से होता है? फिजियोलॉजिकल इम्बैलेंस यानी कारकीय असंतुलन से, विद्युतीय अपघटकों की कमी, मौसम का बदलाव, जलवायु के बदलाव के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट है, तीसरा है muscle spasm. दोस्तों muscle spasm में क्या होता है? पेशी कठोर हो जाती है, वह पेशी के तंतु जो है इकट्ठे हो जाते हैं और इसके कारण पेशी में आवश्यक विद्युतीय अपघटकों की कमी हो जाती है। ठीक है, किसके कारण होता है? पेशी में आवश्यक विद्युतीय अपघटक जो होते हैं उसकी कमी हो जाती है, इसके कारण पेशी कठोर हो जाती है और पेशी के तंतु इकट्ठे हो जाते हैं। इसी को हम muscle spasm बोलते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों odema. कई बार ये पूछा जाता है कि odema क्या है। दोस्तों odema जो है शरीर की किसी भी अंग में सूजन का होना ही odema कहलाता है। क्या है? आपके शरीर के किसी भी अंग में सूजन हो वही odema कहलाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जो आपके एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। ये जितने भी मैं बताई हूँ, stitch, muscle twitching, muscle spasm, oedema, इस चारों चारों वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये था आपकी चोटों से रिलेटेड नौ पार्ट हो गए। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में मसाज क्या है, उसका हिस्ट्री क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके और अपने दोस्तों को भी यह जानकारी पहुंच सके। तो दोस्तों जो भी टॉपिक्स बचे हुए हैं मैं स्टेप बाय स्टेप सबको पूरा करूंगी। आप मेरे चैनल पे लगातार बने रहिए और अपनी स्टडी को बेहतर बनाए रखिए। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।